दमो जिले के मडियादो थाना के पाठा गाउं में नई नवेली दूलहन ने शादी के दूसरी राथ ही दूले के साथ ऐसा कांड किया जिसे सुनकर पूरे गाउं में हडकंप मजगया किसी को कुछ समझ नहीं आया और दूलहन ने दूले के साथ इतना बड़ा खेल कर दिया कि पुलिस वाले भी एक पल को हरान हो गए साधी के दूसी रात ही दूलहन सोने चांदी के जवरात और नगद रुपे लेकर फरार हो गई और दूलहन सोता रह गया इसके बाद जब दूलहन के आख खुली और दूलहन घर पर नहीं लोटी तो उसने फोन लगा कर बात की तो दूलहन ने वापस आने से इंकार कर दिया जिसके बाद मानो दूलहे के पेरो तले जमीन खिसक गई हो इलाके में भी हड़कंब मजगया कि दूलह के तो उसकी दूलहन साधी वाली राज छोड़ कर फरार हो गई वो भी चूना लगा कर और दूलह सोता रह गया जानकारी की मताबिक दूलह गली कुर्मी की शादी नहीं हो रही थी और इस बात एक खबर दलालों को लग गई अबने जम कर जश्ट मनाया लड़के की शादी होने से दूलह के घर वाले इतने खुष थे कि उन्होंने नई नविली दूलहन के लिए सोने चान्दी के गहने भी बनवा ली थे जिसके बाद दूलहन सपना वर्माला वाली रात तो घर में रुकी और अगले दिन साथ मैई के रात करीब दो बजे सोने चान्दी के जवरात और नगच 40,000 रुपे लेकर मुबोले भाई किश्णा यादों के साथ फरार होगी सुबा जब दूलहन घर में नहीं मिली तो हड़कंप मजगया है दूलहन को फोन लगाया गया और बात हुई तो उसने वापस आने से इंकार कर दिया फिलाल दूले के परवार वालों ने इस मामले के सूचना थाने में दर्च करवा दी है पुलस वालों का कहना है कि वो जल्दी लूटेरिय दूलहन को पकड़ लेंगे और सक्त कारवाई की जाएगी इस खबर में इतना है खबर को लेकर आपकी राय क्या है कमेंट का ज़रू बताएं साथी मद्परदेश यूरी तमाम खबरे देखने के लिए देखते हैं विकनुज जैंपी धन्यवाद